हेलो एवरिवन आज मैं आप सभी के साथ दही और ब्रेट का बहुत ही सिंपल हेल्दी सब रेकफार्ट की रेसिपे सेयर करूंगी सबसे पहले आपको यहाँ पर दही ले लेना है दही आपकी ज़्यादा खटी नहीं होनी चाहिए इस बात का आप ध्यान रखेंगे जितनी ज़्यादा मीठी दई होगी उतना ही अच्छा यह आपका नास्ता बनकर तयार होगा लगभग 4-5 कल्चुल आपको दही ले लेना है दही में जितना कम पानी होगा उतना ही अच्छा रहेगा इस नास्ते के लिए तो उसके बाद हमें विश्कर के सायते से अपने दही को अच्छी तरीके से फेट लेना है दही को हम तब तक फेटेंगे जब तक एकदम ये क्रीमी टेक्सर की ना हो जाए दही को अच्छी तरीके से फेटने के बाद हम एक पैन लेंगे इसमें सरसो का तेल डालेंगे तेल गर्म होते ही एक चुटकी हिंग डालना है आधी चम्मच राई डालेंगे आधी चम्मच जीरा डालेंगे साथ ही यहाँ पर एक सुकी हुई लाल मिर डालेंगे जिसे के आपके तड़के ही में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसके बाद बारिक कटा अध्रक लेसन और हरमिस डाल करके अच्छी तरीके से एक से दो सेकेंड तक हम इने अच्छे से भूनेंगे इसके बाद हम इसमें एक मीडियम साइज के प्याज को बारी काट कर डालेंगे अब प्याज को हमें अच्छी तरीके से तब तक भूनना है जब तक कि प्याज का कलर चेंज ना हो जाए जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाएगा हम इसमें डालेंगे आधी चोटी चमच से कम हल्दी पॉडर, आधी चोटी चमच से कम लालमिश पॉडर, आधी चोटी चमच से कम धनिया पॉडर, साथी गरम मसाला और आधी चमच हम यहाँ पर कस्मेरी लालमिश डालेंगे नमक आप स्वाद अनुसार डालेंगे डाल करके मसालो को अच्छी तरीके से हमें भुन लेना है एक से दो सेकेंड के लिए तो यहाँ पर मसाले अच्छे से भुन चुके हैं जैसे ही मसाले भुन जाएंगे गैस की फ्लेम को आपको ओफ कर देना है थोड़ा सा मसालो को ठंडा करने के बाद हम इसमें अपने फेटी हुई दही मिलाएंगे दही डाल करके मसालो के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे एक से दो सेकेंड के लिए अच्छी से मिक्स करेंगे जैसे ही दही में सारे मसाले मिक्स हो जाएंगे हम इसे ढखकर नगा करके 5-7 मिर्ट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे जिसे कि आपकी जो दही का एक्स्टा पानी है वो बहुत ही जल्दी सुख जाएगा और बहुत ही टेस्ट लगेगी जैसे ही आपका तड़का पास से 7 मिर्ट तक तयार हो जाएगा हम इसमें एक चमच कसूरी मेथी डालेंगे उपर से जिसे कि दही के तड़के में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है कसूरी मेथी को हमें तड़के के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है अब हम इसमें डालेंगे खूब सारा बारिक कटा हरा धनिया जिसे कि आपके तड़के का टेस्ट बहुत ही जादा अच्छा हैगा धनिये को डाल कर तड़के के साथ अच्छी तरीकी से मिक्स कर देंगे तो यहाँ पर हमारा सिंपल सा दही तड़का बन कर तयार है आप इसे चावल के साथ खा सकते हो रोटी के साथ खा सकते हो बहुत ही टेस्टी लगती है तो अब हम चलते हैं से सर्फ करने के लिए तो आप एक बारी सिंपल सी रेसिपी को जरूर ट्राय करना बस एक बात के आप ध्यान रखना कि दही आपकी खटी नहीं होनी चाहिए इस बात का ध्यान रखना यह तो यह बहुत ही टेस्टी बनती है अब हम चलते हैं अपनी ब्रेट को सेखनी के लिए तो यहाँ पर मैंने ग्रिल पैन लिया है एक ब्रेट स्लाइस के उपर अच्छी तरीके से हम बटर लगाएंगे बटर में आप ब्रेट सेके बहुत ही टेस्टी लगती है इस नास्ते के साथ तो ब्रेट की दूसरे साइड भी हम बटर को अच्छी तरीके से लगाएंगे ताकि दूसरे साइड से भी जब हम इसे सेखे तो बहुत ही अच्छे से हमारा ब्रेट सीख जाए दूसरे साइड भी बटर लगा करके हम इसे अच्छी तरीके से सेखेंगे तो ध्यान ड़के फ्रेंड्स आप जब भी इसे बनाएं अगर आप ब्रेट भी खाते हो तो आप इसकी जगा पर रोटी भी बना सकते हो रोटी भी बहुत ही अच्छी लगती है इस वाले तड़के के साथ तो आप इस तरीके से ब्रेट को दबा दबा कर सेखेंगे जिससे की आपका जो ब्रेट सीखेंगा अग्दम क्रंची सिखेगा और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी इस तरीके से आप चाहो तो इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हो बस दही जादा खटी नहीं होनी चाहिए इस तरीके से अपने सारे ब्रेट को सेख कर तयार करेंगे और इसे ट्राइंगल सेख में काट देंगे तो यहां पर हमारा जैट फट इकदम तयार जल्दी से बनकर तयार होने वाला नास्ता तयार है आप इसे दस मट के अंदर बना करके खा सकते हो बहुत ही टेस्टी प्लस हेल्दी है तो आप एक बर इस रेसिपी को जरू ट्राइ करना अगर रेसिपी आप लोग को पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और आप एक बर इसे जरू ट्राइ करें